रीजनल मैनेजर विजय सिंह से मिली लॉकर चोरी न्याय संघर्ष समिति ने कानपुर सेंट्रल बैंक में लॉकर चोरी मामले में पीड़ितों को इंसाफ मिले, अन्यथा हम मजबूर होंगे कि आपके घर जाकर आपके परिवार को बताएँगे कि आप डकैत हैं और मासूमों के बैंक लॉकर लूटकर आपका पेट पाल रहे हैं। ये चेतावनी लॉकर चोरी न्याय संघर्ष समिति के संयोजक सिद्धार्थ काशीवार ने पांडु नहर के रीजनल मैनेजर विजय सिंह को दी। सिद्धार्थ काशीवार ने कहा कि जब तक पीड़ितों को इंसाफ नहीं मिल जाता, हम चैन से नहीं बैठेंगे और बैंकों में काम बंद भी करवाएँगे। शहर में बैंक लॉकर चोरी मामले में पीड़ितों की संख्या बढ़ती जा रही है। लॉकर चोरी न्याय संघर्ष समिति ने पांडुनगर स्थित सेंट्रल बैंक ऑफ India में प्रदर्शन किया और न्याय की मांग की। आपको बता दें कि घंटों इंतजार के बाद आए आरएम ने दो टूक कहा कि वो स्वागत समारोह में गए थे।
संघर्ष कर रहे हैं, जो हमारे आज पीड़ित हैं, जो लॉकर कांड के जो पीड़ित हैं, जिनके लॉकरों में डकैती डाली है बैंक कर्मियों ने, उनके न्याय के लिए, उनके मुआवजे के लिए हम लोग एक संघर्ष कर रहे हैं और हम लोग तब तक रुकेंगे नहीं, थमेंगे नहीं जब तक इनको इनका मुआवजा नहीं मिलेगा। हमारी केवल एक मांग है, आप मीडिया कर्मियों मीडिया कर्मियों के थ्रू आप सबसे हम लोग अनुरोध करते हैं, पब्लिक से अनुरोध करते हैं, किसी तरीके से बात हमारी प्रधानमंत्री महोदय, वित्त मंत्री तक पहुँचे और वो रिजर्व बैंक के गवर्नर से ये स्पष्ट आदेश करें, उनसे कहें, उनको निर्देश दें कि इस मसले में पीड़ितों को तत्काल पूर्ण मुआवजा दिया जाए, हर हालत में दिया जाए, उससे बचे नहीं। सबसे दुखद, निर्मम, निष्प्रह जो आप कह सकते हैं, जो इस समय स्थिति है, वो है इस बैंक प्रबंधन की। एक व्यक्ति हम लोग से मिला नहीं, एक व्यक्ति हम लोग को जवाब नहीं दे रहा। तीन दिन से अब ये जवाब देना शुरू किया है, जब से वैश्य महासंगठन और संयुक्त संघर्ष समिति मिलकर इनको घेर रही है, तब से ये लोग थोड़ा बात करने के मोड में आए हैं। अभी तक तो ये इस तरह से व्यवहार कर रहे थे जैसे पता नहीं हम लोग क्या, अगर हमने डकैती हुई है तो हमारी डकैती जो हुई है बहुत बड़ा गुनाह अजीम हो गया, बहुत बड़ा गुनाह कर डाला कि हमारी जो डकैती हुई है, हम लोग गुनहगार हैं, हम ही लोग सब वो हैं, जिस तरह से इनका व्यवहार था। लेकिन अब तीन दिन से इनका व्यवहार बदला है।
आज कहाँ पर आए हैं? आज कहाँ पर आए हैं?
आज हम लोग रीजनल ऑफिस में रीजनल मैनेजर से बात करने आए हैं। वो हम लोग के बारे में सुनते ही यहाँ से चले गए, भाग गए। दो घंटे से हम लोग बैठे हैं। आप देख सकते हैं इतनी वृद्ध महिलाएं हम लोग की हैं जो पीड़ित हैं, इतनी गर्म में बैठी हैं। इन बैंक कर्मियों के अंदर नहीं कि इनकी भी मा, माताएं होंगी, इनके घर में भी वृद्ध जन होंगे। कैसे सब काम छोड़ के सब करके इतनी इतनी खराब गर्मी में सब लोग बैठे हुए हैं, न्याय की आस में बैठे हैं।
मेरे पास परसों फ़ोन आया बैंक से कि आप अपना बैंक लॉकर ऑपरेट कर लीजिए। तो मैं कल गई, पहले तो काफ़ी देर मैं बैठी रही, फिर मैं नीचे गई तो जो गए वो लॉकर खोल नहीं पाए।
बीस मिनट वो खोलते रहे खोलते रहे, फिर मेरे से बोले, आप खोल लो। हमने कहा, जब आपसे नहीं खुल रहा तो हमसे क्या खुलेगा? फिर भी मैंने कोशिश की, मेरे से भी नहीं खुला। फिर वो आए, फिर दस पंद्रह मिनट खुलवा के और जैसे लॉकर खुला, भागने लगे। मैंने पहले बोला कि ये लॉकर खुल रहा है तो इसमें अब कुछ बचा नहीं है क्योंकि इतनी देर नहीं लगता है। तो बोले, मुझे नहीं पता, आप चेक करिए। हमने कहा, आप भी तो आंखों से देख रहे हो कि साफ़ है मामला, बिल्कुल पोछा लगा था उसमें। जब मैंने बोला, अब आप वीडियोग्राफी, पहले मैंने बोला मैं बना लूँ, तो बोले नहीं अलाउड नहीं है। फिर मैंने बाद में बोला कि आप वीडियोग्राफी आप करवाइए, तो बोले मैडम आप जाइए, आप एफआईआर कराइए, वहाँ से पुलिस आएगी, यहाँ पे कोई व्यवस्था नहीं है और हम क्या कर सकते हैं, और आप एक अप्लीकेशन में ये लिख दीजिए कि क्या क्या गया क्या क्या नहीं गया। हमने कहा जो जो याद है वही, अब पूरा थोड़े ना मुझे 2020 से मैंने ऑपरेट नहीं किया है लॉकर।
कितने सामान गया आपका?
मेरे पास बीस बाईस लाख का सामान गया है मेरा।
अब आप क्या चाहती हैं?
मैं तो अपना सामान ही चाहती हूँ भैया, पूरा ज्वेलरी मेरा चाहिए हमको। मेरे डॉलर थे, ज्वेलरी थी सारी मेरी, मतलब जो मेरी दो, मेरा तो सारा नया जेवर है, वो पुराना थोड़ा बहुत है सास का, और तो सारी मेरी नई ज्वेलरी है पूरी। और वहाँ पे जो मैनेजर ये अंदर गए हैं ना, ये थे, इन्होंने कोई जिम्मेदारी नहीं ली। क्या मैनेजर की जिम्मेदारी नहीं होती? इन्होंने मेरी एप्लीकेशन में साइन तक नहीं किया। बोले आप नीचे जो चपरासी जो था, नंदन क्या नाम है उसका, नंदलाल, वो क्या नाम है वो जो चपरासी है वहाँ का, मुझे नाम नहीं पता, कह रहे उससे साइन करा लो। अब चपरासी साइन करेगा, पहले तो चपरासी इनका ऑपरेट करने जाता था, इनके यहाँ मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा में लॉकर है, वहाँ मैनेजर खोलता था, इनका चपरासी जाता था बैंक का, बैंक की चाबी लेके खोलने मेरे साथ।
ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24x7 channel को सब्सक्राइब करें, अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।